एक कर्म होता है ना, होमवर्क हो जाता है। Karmateet स्टेज, इसमें विल पावर, विल पावर की डेफिनेशन ये लगाओ। विल पावर किसे कहेंगे? पावर्स जिस, जो शक्तियों को विल कर दिया बाबा की याद में, मतलब जिन शक्तियों को विल किया। जनरली विल पावर हम सोचते हैं डिटर्मिनेशन, दृढ़ता, लेकिन शक्तियों को विल करना, ब्रह्मा बाबा ने अपनी सर्व शक्तियों को विल कर दिया। अर्थात जो जो ब्रह्मा बाबा, बाबा को श, बाबा में उस समय शक्ति थी, तन की शक्ति थी, मन की शक्ति थी, संबंधों की शक्ति थी, धन की शक्ति थी, जो शक्तियां था उसको विल करना। और विल करने का मतलब है विल्ड, फिर वो उसका हो गया। ऐसा ही हो ना, उसको ही कहते हैं ना विल कर दिया। विल में फिर बाद में विड्रॉ नहीं कर सकते। तो शक्तियों को विल करना, तो जो भी मेरे कैपेसिटी, मेरे शक्तियां है उसको विल करना। उसके बाद मैं, नो मैं और मेरा, और विल करना ये श-, आत्मा की शक्ति है। अगर विल नहीं करते तो वो मतलब उसमें सब आ जाता है ना। अब हमने कौन सी शक्तियों को विल किया है, क्योंकि जो शक्ति को विल कर दिया फिर वो हमारी नहीं है, उनकी है। तो बाबा जैसे बाबा ने तन दे दिया, बाबा ने कभी बाद में संकल्प नहीं किया कि मेरा तन है। इवन लोटी चढ़ाता तो बाबा क्या करता कि शिव बाबा के ऊपर लोटी चढ़ा रहा हूं मैं, वो तन मेरा नहीं है। तो इसी तरह संबंधों को विल कर दिया, फिर युगल बाबा को बाबा कहे, बाबा युगल को बच्ची कहे। दृष्टि वृत्ति में फर्क। इसी तरह धन को विल कर दिया बाबा ने, तो कभी भी कहीं भी किसी भी वैसे संकल्प में भी नहीं आया, क्योंकि जहां संकल्प में आएगा ना, कहीं ना कहीं पूरा यज्ञ चला बाबा को कि इसके मैंने किया ये। तो विल, जो शक्तियों को विल कर दिया मतलब सरेंडर कर दिया।
समर्पित कर दिया। और वो फिर आत्मा की शक्ति होती है। अगर बार बार बुद्धि जाती है कि मैंने किया, तो फिर इसका मतलब वो शक्ति को विल नहीं। उससे क्या होता है, अगर ये अ, जब होता है, एक टेबल ले आओ ना, उसमें पीछे रखो, ऐसे कैसे रख रहे हो? तो जो शक्तियों को विल कर दिया, उसके बाद क्योंकि जितना बुद्धि जाएगी तो वो मतलब जैसे खंडित हो रही है, उस वो शक्ति नहीं बन रही है। मैंने सेवा भी किया लेकिन वो शक्ति नहीं बन रही, वो बल नहीं बन भर रहा है। इसलिए कोई भी विल करने के बाद बल नहीं भर रहा है तो उसका मतलब मेरा उसमें ये है। पीछे रखो, इसके पीछे रखो। कहाँ बा, ये बाबा की शक्तियां थी। तो साकार बाबा मतलब इवन बाबा की जो पहले ज्ञान में आने के पहले कॉन्वर्सेशन आप देखो, अब इसमें रूट संस्कार, ये रोज हम जो डिस्कस करेंगे उसमें रूट संस्कार को देखना है। एक और होमवर्क है कि क्या था जो बाबा में इतनी will power थी, शक्तियों को विल किया। तो जब वो डीप में गए, कॉन्वर्सेशन हो रहा था, तो बाबा का 32 से 1932 से सबको आजकल इतना व्हाट्सएप में आ रहा है, बाबा के अपने साथ बहुत गहरा कॉन्वर्सेशन था मन बुद्धि का, और बहुत डीप इनर सीकिंग थी कि मुझे मतलब वो करना है, विश्व कल्याण की वो डीप भावना थी। तो वो जो डीप भावना थी, गहरी गहन जिज्ञासा, ये बाबा को इमीडिएटली it's like वो ग्राउंडिंग पूरा रेडी था, और जैसे ही वो मिला तो वो रेडी हो गया। तो इसलिए बाबा के अंदर वो कितना, दिवाली पे तो सब कुछ विल कर दिया बाबा ने, कितना महीना बाबा, बाबा आए और विल कर दिया, 7-8 महीने में पूरा डिसाइड कर लिया संबंधों का। और फिर तीसरा है एक्चुअली will, यहाँ तक कि इतना आ, मतलब सरेंडर नेचर हो इवन टाइम का, टाइम और एनर्जी को भी, जैसे दादी जान की हमें कहती थी, वो फॉरेनर्स की मीटिंग होती थी, फिर कुछ बात ऐसी हो तो कई कहते आज तो मेरा ना टाइम वेस्ट जा रहा है, मेरी एनर्जी वेस्ट गई। तो दादी ने कहा कि आपका कौन सा टाइम है, मेरा टाइम। तो स, समय को विल नहीं किया बाबा के लिए। अब जैसे हम लोग सपोज बैठे हैं, दो घंटे हमने सोचा है कि बाबा को देना है, फिर हम कहते हैं मेरा टाइम वेस्ट गया बीच में। क्यों टाइम वेस्ट गया? मेरा टाइम कहाँ से आया, मेरी एनर्जी कहाँ से आई? बाबा को दे दिया ना। बाबा उस समय जैसे चलाए जैसा करे, मेरा समय नहीं। तो इतना मेरापन नहीं, केवल तन मन धन में मेरापन नहीं, समय संकल्प, समय एनर्जी, मेरी एनर्जी बहुत वेस्ट जा रही है। कई ऐसे भी है, मेरी एनर्जी कहाँ आ गई फिर? तो जहां मैं और, इसलिए जब ये मैं और मेरा आएगा ना, वहां क्या आएगा? इरिटेशन होगी, मेरा टाइम बहुत वेस्ट जा रहा है। ये बोलते ही वर्ड कैसा आ जाता है, इरिटेशन। और फिर पोलाइटनेस खत्म हो जाती है मेरा वर्ड आते ही, और क्रोध होगा ही, और कैलकुलेशन, बहुत कैलकुलेटिव माइंड होता है मेरापन में, क्योंकि जैसे ना इतना किया, इतना नहीं, इतना कर सक, मतलब हर चीज में कैलकुलेशन। बाबा का देखो, दादी कोई भी बात में बड़ी दादी का पूछा दादी ने कि कैसे, राजू भाई बताते हैं कि ऊपर कैसे बहुत तीन चार साल, लास्ट के तीन चार साल में नीचे ही होती थी दादी। तो एक बार पूछा कि कैसे चल रहा है ऊपर, बोला अच्छा चल रहा है सब कुछ ठीक, क्योंकि तबीयत ठीक नहीं होती थी, ऊपर नीचे आना जाना नहीं होता था, माउंट आबू और ऊपर आबू रोड, तो आबू रोड में शांतिवन में ही होते थे ना दादी। तो फिर बोला कि दादी आपके शुभ संकल्प से सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है। दादी ने कहा अरे मुट्ठा, बाबा चला रहा है, <laughs> मैं थोड़ी चला रही हूँ, बाबा चला रहा है, बाबा करता है। अपनी शुभ भावना का भी क्रेडिट नहीं लेना है।
नहीं तो हम क्रेडिट ले सकते ना, हाँ बात तो ठीक है मेरे शुभ संकल्प से, नो क्रेडिट। इसलिए उन आत्माओं में शक्तियों की भरपूरता है। क्रेडिट लेते लेते हमारी शक्ति वो पावर ही नहीं रहती, बाय द टाइम वो बल नहीं रहता। तो कैलकुलेशन नहीं, कोई भी तरह का इतना हो गया इतना करना है। जहाँ संबंध होता है ना वहाँ कैलकुलेशन नहीं होता है। बच्चा है, अब उसको आ, मतलब उसके लिए जो करना है उस समय कैलकुलेशन होता है कि नहीं इतना ही टाइम दूंगी, इतना ही मैं तन लगाऊंगी, इतना ही हम धन लगाएंगे, कैलकुलेशन होता है। तो जहाँ संबंध है वहां कैलकुलेशन है, जहाँ संबंध नहीं है वहीं कैलकुलेशन होता है। वहां फिर हर बात में तो बाबा के साथ मेरा कैसा संबंध है, तो नो कैलकुलेशन। तो ये है शक्तियों को विल करना, अपनी जो भी शक्ति उसको विल करना, ठीक है। तो आज का प्रैक्टिस ये रहेगा टू चेक पूरे दिन में बाबा बाबा ने मुझे संकल्प दिया, वो संकल्प मैं यूज कर रही हूँ। बाबा से ऑलवेज बाबा की प्रेजेंस, काइट वो थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैन मेरा, नो मैन मेरा। और एक्चुअली ये मैंने देखा, हम सभी अनु प्रैक्टिस करें निरंतर बाबा की याद का, तो जितना बाबा की प्रेजेंस लगती है ना, वो वाली फीलिंग से कर रहे हैं, तो बाबा मतलब दृष्टि ले रहे बाबा से, तो पता चल रहा है कि बाबा ने दृष्टि दी और फिर ये कार्य हुआ। उसके लिए चाहिए, हम ऐसे ही नहीं कह सकते मैं एंड मेरा कि सब कुछ मेरा कुछ नहीं है, लेकिन ये फील करना पड़ेगा पूरे दिन में कि बाबा सामने है, बाबा की दृष्टि मिली, फिर बाबा या बाबा को पूछा, फिर बाबा ने संकल्प दिया, फिर मैंने किया, तो ऑटोमेटिक फिर निकलता है बाबा ने कराया। दादियों का क्यों निकलता है? दिखाई दिया बाबा, देख रहे कि बाबा करा रहा है। तो ये पुरुषार्थ करना है, नो मैन मेरा आज के पूरे दिन में बाबा ने कराया, बाबा ने ये दिया, बाबा ने ये संकल्प दिया, बाबा ने ये बोला, फिर वो बाबा ने फिर ये भी नहीं किया अच्छा हाँ डीप इनसाइड, और फिर बाबा की प्रेजेंस की फीलिंग, दृष्टि लो बाबा से, और फिर बाबा की दृष्टि से वो कर्म करे, ये करना है।
तो और उसके बाद दृष्टि और हेल्प और टॉकिंग फील कर, सिर्फ बाबा से बातें नहीं करो, वो तो दुनिया में बहुत करते हैं भगवान से, हम बाबा को प्रेजेंट फील करते हैं। तो ये बहुत अच्छा अनुभव मुझे हो रहा है। मैं नहीं तो मैं ज़्यादा वतन में जाती थी, तो अभी मैंने देखा कि ये वाली फीलिंग से, प्रेजेंस से बहुत ज़्यादा, क्योंकि स्थूल वतन में कर्म ज़्यादा करना होता है ना हमको, तो सारा समय वतन में भी नहीं रह सकते, वो ज़्यादा प्रैक्टिस होती थी। पर वतन में जाते, पर स्थूल में भी बाबा को इन्वॉल्व करते हैं। फिर धीरे धीरे और दूसरे प्रैक्टिसेस भी करेंगे। तो ये था आज का पुरुषार्थ।